नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। बिजली आज की तारीख में सबकी बुनियादी जरूरत है। उसकी हमें कीमत चुकानी पड़ती है और हमने कितनी बिजली यूज की इसका पता मीटर से चलता है। लेकिन कई बार मीटर खराब होने पर बिजली की सही रीडिंग नहीं आती और हमें जरूरत से ज्यादा भुगतान करना पड़ता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपका बिजली का मीटर खराब है और गलत रीडिंग दे रहा है तो आप उसकी शिकायत कैसे करें और कहाँ करें। जैसे ही आपको यह पता चले कि आपका बिजली मीटर खराब है, आपको सबसे पहले बिजली वितरण कंपनी को सूचित करना चाहिए। केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग यानी सी ई आर सी के नियमों के अनुसार बिजली वितरण कंपनियों को हर पाँच साल में एक बार बिजली मीटर का परीक्षण करना चाहिए और उसकी लागत भी कंपनी द्वारा ही वहन की जाती है। हालांकि सी ई आर सी नियमों के तहत मीटर की सुरक्षा की जिम्मेदारी ग्राहक की ही होती है। खराब मीटर की जांच के लिए आप आवेदन दे सकते हैं और उपभोक्ता उसकी रिपोर्ट भी मांग सकता है। अगर आपकी समस्या का सही समाधान नहीं हो पाता है तब आप क्या करें? अगर आपने आवेदन किया है लेकिन आपके मीटर का परीक्षण नहीं किया गया है या किसी ने भी आपकी शिकायत पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है या आपको रिपोर्ट प्राप्त नहीं हुई है या फिर आप अब भी पूरी तरह संतुष्ट नहीं हैं, तो ऐसे किसी भी हालत में आपको अपनी शिकायत को वितरण कंपनी के उपभोक्ता शिकायत निवारण फॉर्म पर करना चाहिए। हर वितरण कंपनी में सभी उपभोक्ता शिकायतों के लिए एक अलग विभाग या फोरम होता है। अगर आप यहाँ भी संतुष्ट न हो तो राज्य विद्युत नियामक आयोग द्वारा नियुक्त राज्य विद्युत लोकपाल के पास आप जा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मीटर दोषपूर्ण है तो तुरंत सूचित करें, क्योंकि ज्यादातर मामलों में वितरण कंपनियां केवल कुछ महीनों के बिलों का ही समायोजन करती हैं, इसीलिए आप लंबे समय तक इंतजार ना करें। मीटर किसी भी तरह गलत हो सकता है। मीटर तेज एवं धीमी गति से चलते हैं, इसीलिए अगर यह पाया जाता है कि मीटर धीमी गति से चल रहा है तो अतिरिक्त राशि का भुगतान उपभोक्ता यानी आपको ही करना होगा। अगर आपके मीटर बहुत पुराने मैकेनिकल मीटर हैं तो इसकी अधिक संभावना है। अब इलेक्ट्रॉनिक मीटर चलते हैं जो सही रीडिंग ही दिखाते हैं, इसीलिए अगर आपके बिजली मीटर सही नहीं है तो आप सुधारात्मक उपाय जल्दी करें। तो ये थी खराब मीटर से संबंधित कुछ जानकारी। ऐसे ही वीडियो के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगले वीडियो तक के लिए विदा, नमस्कार।